हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कक्षा सात की worksheet नंबर पंद्रह, जो कि 10 सितंबर 2021 की worksheet है। और आज का विषय है बेटा सामाजिक विज्ञान, और आज का टॉपिक है समानता। तो चलिए शुरू करते हैं। अपने आत्मसम्मान को दांव पर लगाकर जीवित रहना अशोभनीय है। आत्मसम्मान जीवन का सबसे ज़रूरी हिस्सा है, इसके बिना व्यक्ति नगण्य है। यानी कि हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट, हमारा आत्मसम्मान सबसे ऊपर है और उसके बिना हम जीवित रह तो सकते हैं, पर वो जीवन किसी एक अच्छा जीवन हम कह सकते हैं कि नहीं कहलाएगा। आत्मसम्मान के साथ जीवन बिताने के लिए व्यक्ति को कठिनाइयों पर विजय प्राप्त करनी होती है। केवल कठिन और निरंतर संघर्ष से ही व्यक्ति बल, विश्वास और मान्यता प्राप्त कर सकता है। यानी अगर हम लगातार संघर्ष करते रहें, मेहनत करते रहें, तो इससे हमें ज़रूर मान्यता मिल जाएगी और हम अपनी ज़िंदगी को आत्मसम्मान के साथ जी सकते हैं। मनुष्य नाशवान है, मतलब कि मनुष्य का एक दिन तो विनाश होना ही है, मतलब डेथ निश्चित है। हर व्यक्ति को किसी ना किसी दिन मरना है, परंतु व्यक्ति को यह संकल्प लेना चाहिए कि वह अपने जीवन का बलिदान आत्मसम्मान के उच्च आदर्शों को विकसित करने और अपने मानव जीवन को बेहतर बनाने में करेगा। यानी कि हमें अपने जीवन को बेहतर बनाना चाहिए, आत्मसम्मान के साथ हमें अपने जीवन को जीना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आत्मसम्मान को खोकर और फिर हम जीवन को अच्छे से जिएं, ऐसा नहीं पॉसिबल है। किसी साहसी व्यक्ति व देखो यहाँ पे शायद थोड़ी सी गड़बड़ है प्रिंट करने में, किसी साहसी व्यक्ति, I think यहाँ पे के आएगा, के लिए आत्मसम्मान रहित जीवन जीने से अधिक अशोभनीय और कुछ नहीं है। मतलब कि कोई भी व्यक्ति है, अगर वो आत्मसम्मान नहीं है, सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है उसके पास, तो उसका जीवन बिल्कुल भी शोभनीय नहीं कहा जा सकता है। और ये बात कही गई है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा। और देखो यहाँ पे अंबेडकर जी की तस्वीर हमें दिखा रखी है। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हमारे आ, हम कह सकते हैं इतिहास के बहुत ही जाने माने, बहुत ही प्रसिद्ध लॉयर थे और उन्होंने हमारा संविधान लिखा है। अब आगे देखते हैं समानता स्थापित करने के लिए भारतीय संविधान के कुछ प्रावधान। यानी भारतीय संविधान में ऐसे कुछ नियम कानून हैं, ऐसे प्रावधान हैं जो समानता को स्थापित करने की बात करते हैं। जैसे कि पहला है ये वाला, कानून की दृष्टि में हर व्यक्ति समान है। यानी चाहे कोई अमीर है, गरीब है, लड़का है, लड़की है, चाहे वो कुछ भी है, कैसा भी है, लेकिन कानून की नज़रों में हर एक इंसान एक जैसा ही होता है।
अब हम बात करते हैं दूसरे पॉइंट की कि किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म, जाति, वंश, जन्म स्थान एवं लिंग के आधार पर भेदभाव की मनाही है। तो ये सब चीज़ें हमारे संविधान में लिखी हुई है कि आप किसी के साथ भी भेदभाव नहीं करेंगे, चाहे उनका कुछ भी धर्म हो, उनकी जाति कुछ भी हो, चाहे वो किसी भी लिंग से बिलोंग करते हों, चाहे वो किस कहीं पे भी पैदा हुए हों, आप उनसे भेदभाव नहीं करेंगे। यानी पहला हमने पढ़ा कि सभी व्यक्ति समान है, दूसरा हमने देखा कि भेदभाव करना मना है, तीसरा जो प्रावधान है हमारे संविधान में कि सभी व्यक्ति सार्वजनिक स्थलों का उपयोग कर सकते हैं। तो देखो, एक लंबे समय पहले ऐसा था कि कुछ जगहें निश्चित कर दी गई थी कि कुछ लोग इस जगह पे नहीं जा सकते हैं, कुछ लोग कुओं से पानी नहीं पी सकते हैं, नल से पानी नहीं पी सकते हैं, बाज़ार नहीं जा सकते हैं। तो इस तरीके के जो प्रावधान हैं कि अब ऐसा नहीं रहा है, हर कोई हर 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 एक जगह जा सकता है। सार्वजनिक स्थल का मतलब होता है जैसे कि कोई भी ऐसा स्थल जो सभी के लिए होता है, जैसे पार्क है, कुआँ है, जहाँ पे कोई भी जाके अपना काम कर सकता है। और चौथा प्रावधान है कि अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया। तो पहले क्या था, छुआछूत का बर्ताव किया जाता था कुछ लोगों के द्वारा, कुछ लोगों से, पर अब उसका उन्मूलन कर दिया गया है, मतलब कि उसको ख़त्म कर दिया गया है। और अब भी कोई व्यक्ति ऐसा है जो अस्पृश्यता का पालन करता है तो उसको सज़ा दी जाएगी हमारे कानून के तहत। अब देखो, शासन ने संविधान द्वारा मान्य किए गए समानता के अधिकार को दो तरह से लागू किया है। यानी जो समानता के अधिकार हैं उसको दो तरीके से लागू किया गया है। पहला क्या है कि कानून के द्वारा और दूसरा सरकार की योजनाओं व कार्यक्रमों द्वारा सुविधाहीन समाजों की मदद करके। तो समानता का अधिकार तो पहला तो है कि हमने कानून बना दिया, इसके द्वारा हमने समानता को सुनिश्चित किया, और दूसरा है कि हमारी सरकारें, जो हमारी सरकारें हैं वो अलग-अलग समय पे अलग-अलग योजनाएँ और कार्यक्रम बनाती हैं, जिससे हमारे समाज के वो वर्ग जो सुविधाहीन हैं उनको मदद मिल सके और वो भी दूसरों के लेवल पे आ सके, उनके साथ समान हो सके। भारत में ऐसे अनेक कानून हैं जो व्यक्ति के समान व्यवहार प्राप्त करने के अधिकार की रक्षा करते हैं। कानून के साथ साथ सरकार ने उन समुदायों जिनके साथ सैकड़ों वर्षों तक असमानता का व्यवहार हुआ है, उनका जीवन सुधारने के लिए अनेक कार्यक्रम और योजनाएँ लागू की हैं। तो हमने पढ़ा था कि रिजर्वेशन पॉलिसी इसी चीज़ का नतीजा है कि रिजर्वेशन पॉलिसी में उन लोगों के साथ जिनके साथ हमेशा से बुरा व्यवहार किया आता गया है और जिस वजह से वो समाज में एक अच्छी पोजीशन पे नहीं आ पाए हैं, अब वो अच्छी पोजीशन पे आ सकते हैं। तो इस तरीके के कार्यक्रमों के द्वारा लोगों को समान बनाने की कोशिशें की जाती रही हैं। ये योजनाएँ यह सुनिश्चित करने के लिए चलाई गई हैं कि जिन लोगों को अतीत में अवसर नहीं मिले हैं अब उन्हें अधिक अवसर प्राप्त हो सकें और वो भी अपनी स्थिति को सुधार सकें।
अब इसके बाद देखो मध्याह्न भोजन की व्यवस्था यानी कि मिड डे मील की व्यवस्था जो होती है हमारे स्कूल में, उसके बारे में यहाँ पे कुछ बताया हुआ है कि इस कार्यक्रम के अंतर्गत सभी सरकारी प्राथमिक स्कूलों के बच्चों को, प्राथमिक मतलब फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक के स्कूलों को दोपहर का भोजन स्कूलों द्वारा दिया जाता है। तो आपने अपने स्कूल में भी देखा होगा कि प्राइमरी क्लास के जो बच्चे होते हैं उन्हें स्कूल से ही खाना दिया जाता है लंच टाइम में। यह योजना भारत में सर्वप्रथम तमिलनाडु राज्य में प्रारंभ की गई थी और 2001 में उच्चतम न्यायालय ने सभी राज्य सरकारों को इसे अपने स्कूलों में छः माह के अंदर आरंभ करने के निर्देश दिए। यानी सबसे पहले तमिलनाडु राज्य ने इस योजना की शुरुआत की थी, फिर 2001 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये योजना सभी राज्यों में चलाई जाएगी छः महीने के अंदर अंदर। इस कार्यक्रम के काफ़ी सकारात्मक प्रभाव हुए हैं, यानी इस कार्यक्रम से बहुत ज़्यादा फ़ायदे हुए हैं। उदाहरण के लिए दोपहर का भोजन मिलने के कारण गरीब बच्चों ने अधिक संख्या में स्कूल में प्रवेश लेना और नियमित रूप से स्कूलों में जाना शुरू कर दिया है। तो हम पहले देखते थे कि वो लोग जो गरीब हैं वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते थे, और क्यों नहीं भेजते थे कि जिससे उनका बच्चा कहीं पे काम करेगा तो थोड़े पैसे कमाएगा और घर को इससे चलाया जा सकता है। लेकिन अब क्योंकि उन्हें खाना स्कूल में ही मिल रहा है तो ज़्यादा बच्चों ने एडमिशन ले लिया है स्कूल में और ज़्यादा बच्चे रेगुलर स्कूल आते हैं, जिससे उन्हें ये मिड डे मील यानी कि भोजन मिल सके। शिक्षक बताते हैं कि पहले बच्चे खाना खाने घर जाते थे और फिर वापस स्कूल लौटते ही नहीं थे। तो देखो ऐसे भी बहुत सारे स्कूल होते हैं जहाँ पे लंच टाइम में बच्चों को घर जाने की छूट दी जाती है कि घर जाके आप खाना खा के फिर वापस आ जाओ। लेकिन होता क्या है कि बच्चे घर तो जाते हैं लेकिन खाना खाने के बाद वापस स्कूल नहीं आते थे। पर अब क्योंकि स्कूल में ही खाना दिया जाता है तो ये जो समस्या आ रही थी कि बच्चे वापस स्कूल नहीं आते थे वो भी हल हो गई है। परंतु अब जब मध्याह्न भोजन स्कूलों में मिलने लगा है तो उनकी उपस्थिति में सुधार आया है। इस कार्यक्रम से जातिगत पूर्वाग्रहों को कम करने में भी सहायता मिली है। तो देखो पहले जातिगत पूर्वाग्रह मतलब ये थे कि जाति के आधार पर लोगों के साथ अलग-अलग तरीके का व्यवहार किया जाता था, पर अब क्या होता है कि सभी लोग एक साथ मिलकर रहते हैं, एक साथ खाना खाते हैं, तो उनके अंदर ये जो जाति को लेकर भेदभाव था वो भी अब काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। ठीक है, तो देखो मिड डे मील के काफ़ी सारे फ़ायदे हुए हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। उसके बाद है, यद्यपि लोग यह जानते हैं कि भेदभाव का व्यवहार कानून के विरुद्ध है, फिर भी वे जाति, धर्म, दिव्यांगता, आर्थिक स्थिति और लिंग के आधार पर लोगों से असमानता का व्यवहार करते हैं। हालांकि ये गैर कानूनी है, लेकिन फिर भी भेदभावपूर्ण व्यवहार किया जाता रहा है हमारे समाज में।
वर्तमान दृष्टिकोण को बदलना तभी संभव है जब लोग यह विश्वास करने लगें कि कोई भी कमतर नहीं है और हर व्यक्ति सम्मानजनक व्यवहार का अधिकारी है। तो हम सबको ये चीज़ ज़रूर सीखनी चाहिए कि हम हर किसी इंसान को सम्मान के साथ व्यवहार करें, बात करें, किसी को भी नीचा दिखाने की कोशिश ना करें। प्रजातंत्रीय समाज में समानता स्थापित करना एक सतत संघर्ष है जिसमें व्यक्तियों और विभिन्न समाजों को सहयोग देना है। तो देखो, हमारा जो देश है वो एक लोकतांत्रिक देश है जिसको हम प्रजातंत्रीय देश भी कह सकते हैं। लोकतांत्रिक का दूसरा नाम प्रजातांत्रिक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे समानता को स्थापित करने के बहुत सारे प्रयास किए गए हैं, किए जा रहे हैं। ऐसे में हमें मतलब हर एक व्यक्ति को और हमारे समाज के हर एक हिस्से को अपना योगदान देना चाहिए जिससे हम हमारे समाज को समानता के आधार पर व्यवस्थित कर सकें, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, पहला प्रश्न है कि समानता के लिए भारतीय संविधान में किए गए प्रावधानों का उल्लेख कीजिए। तो कौन-कौन से प्रावधान हैं हमारे भारतीय संविधान में? तो आप पहले प्रश्न के उत्तर में ये सारे एक, दो, तीन, चार, ये चारों प्रावधान लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं दूसरा प्रश्न जिसमें हमें पूछ रखा है कि दोपहर भोजन व्यवस्था किस प्रकार समानता लाने में सहायक हुई है, वर्णन कीजिए। तो चलिए इसका आंसर मैं बताती हूँ आपको कि क्या है। और तीसरा प्रश्न है कि समाज में समानता स्थापित करने के लिए कुछ उपाय बताइए। तो चलिए इन दोनों प्रश्नों का उत्तर हम देखते हैं। तो देखिए, दूसरे प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे कि इस व्यवस्था से समाज से जातिगत पूर्वाग्रह कम हो गया है, यानी कि जो मिड डे मील व्यवस्था है, इस व्यवस्था ने समाज में जो जातिगत पूर्वाग्रह थे उसको कम करने में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका अदा करी है। अब पहले हम पढ़ लेते हैं तीसरा प्रश्न और फिर हम देखते हैं उसका आंसर। देखिए, तीसरे प्रश्न में हमसे पूछा है कि समाज में समानता स्थापित करने के लिए कुछ उपाय बताइए। तो हमें यहाँ पे कुछ उपाय बताने हैं कि समाज में अगर समानता लानी है तो वो किस प्रकार लाई जा सकती है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो आप आंसर लिखेंगे कि समाज में समानता स्थापित करने के लिए निम्न उपाय किए जा सकते हैं। पहला है कानून बनाकर, दूसरा है सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों के द्वारा, और तीसरा है लोगों को शिक्षित करके, ठीक है। तो ये इन तरीकों से, इन चीज़ों को अपनाने से हम समाज में समानता स्थापित कर सकते हैं। तो बेटा ये थी आज की हमारी Social Science की worksheet. आई होप आपको ये worksheet अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी, समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.